अपने अपने अपनी अपनी जो रणनीति है उसके तहत इन बयानों की व्याख्या भी की जा रही है।
विरोधाभास होना।
बंटवारा कौन कर रहा है पर राकेश भाई?
देखिए, मैं ये कहूँगा संदीप भाई कि इस बयान को थोड़ा सा पलट के देखिए।
हम्म।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ जिस काम को मौन तरीके से कर रहा था, योगी जी ने उसे मुखर तरीके से किया।
और मुखर में शब्दों का चयन भी काफी तलखी भरा है, ये सामान्य साधारण सहज शब्द नहीं है।
अब नहीं है, क्योंकि 1925 में जब राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का गठन हुआ तो उन्होंने हिंदू संगठन नहीं बनाया, उन्होंने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ बनाया और आवाज़ बुलंद की गई कि राष्ट्रवाद आंदोलन को हम शुरू कर रहे हैं।
हाँ। हम्म। हम्म।
तमाम प्रतिबंध, आरोप, आलोचनाओं को झेलता हुआ संघ आज शताब्दी वर्ष में उस आंदोलन को लेके आगे आया है।
हम्म।
अब जब बात हो रही है, अभी दिव्यांग ने कहा कि डराया जा रहा है, तो हम ये कहेंगे कि डराया तो दोनों को जा रहा है। यदि राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ,
नहीं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ अगर हम किताबें भी पढ़ें, वी और आर नेशनहुड डिफाइंड, वो जो गोलवलकर साहब वो तो सीधा सीधा ये मानते ही थे पहले दिन से कि मुसलमान सबसे बड़ा दुश्मन है। उसी चीज को अब क्या खुलकर BJP भी कह रही है।
मैं यही कह रहा हूं कि जो वो मौन तरीके से किया जा रहा था वो मुखर तर, मुखर तरीके से हो रहा है।
हाँ, नहीं लिखा बा, बाकायदा। हालांकि मेरे सहयोगी रह चुके हैं, मैं उनका नाम लेने में भी मुझे कोई गुरेज नहीं है, पर दूसरे चैनल में उन्होंने सवाल पूछा था mohan bhagwat से इसी बाबत कि भाई गोलवलकर साहब तो ये कहते थे कि नहीं वो वक्त कुछ और था, आज वक्त बदल गया है तो हम वक्त के साथ बदलते हैं, पर लग रहा है कि वो पूरा पहिया फिर से घूम गया है, they back to square one.
संघ की स्थापना ही हिंदुओं की एकजुटता को लेके हुआ है, उसमें मुस्लिम एकजुटता को लेकर तो संघ ने कभी बात ही नहीं की।
तो सबका साथ, सबका विकास, सबका विश्वास, सबका प्रयास, ये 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 सिर्फ कोरा नारा है।
सबका साथ, ये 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 भारतीय जनता पार्टी, ये भारतीय जनता पार्टी का नारा है।
तो भारतीय जनता पार्टी की लाइन अब BJP ले रही है।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक नहीं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का ये नारा नहीं है। राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का नारा है कि आप एक रहिए और तभी लोक कल्याण होगा।
एक मतलब हिंदू रहे हैं, और अब BJP वो बात कह रही है, BJP की ही बात को मुहर लगा रही है RSS.
हिंदू एक रहे, हिंदुओं की हिंदुओं की मुहर नहीं लगा रही।
हाँ।
BJP मुखर हुई है तो उसने सहमति देने के लिए मुखरता के साथ सामने आई है।
हम्म।
इसके पहले मुखरता के साथ राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ कभी सामने नहीं आई।
हम्म।
फिर रही बात बटेंगे तो कटेंगे, तो यदि संघ की तरफ से ये डर पैदा करके हिंदुओं को जोड़ा जा रहा है कि यदि आप बट जाओगे तो कट जाओगे, तो विपक्ष भी तो यही कह रहा है कि आप भी मत बटिए, नहीं आप कट जाएंगे, हिंदू काट देंगे। तो देखिए, आपने आपने नहीं नहीं आपने एक बात बड़ी अच्छी कही, आपने कहा कि सब लोग वही कर रहे हैं, तो कोई एक नहीं कर रहा।
नहीं, हिंदुओं में डर, ये मैंने, हाँ। हम्म।
आपकी वो बात
नहीं, पर हिंदुओं में डर मतलब 80 फीसदी जो आबादी हो, देश के प्रधानमंत्री हिंदू, तीनों सेना के प्रमुख हिंदू, राष्ट्रपति हिंदू, उपराष्ट्रपति हिंदू, हिंदू डरे हुए हैं। हिंदुओं को डरने की जरूरत है।
देश का देश का उपराष्ट्रपति थे हामिद अंसारी, उन्होंने क्या कहा था कि मैं सुरक्षित नहीं हूं यहाँ पे, इसी देश इसी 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 देश में।
हाँ, वो अकलियत की बात थी, वो 18% की बात थी। हाँ,
फिर रही बात, यदि यह डर पैदा किया जा रहा है तो जब हमारे यहाँ के सीधे एक मिनट एक मिनट, सीधे साधे प्रधानमंत्री थे माननीय अल्पसंख्यक प्रधानमंत्री माननीय मनमोहन सिंह जी, उनसे कहलवाया गया कि देश की संपत्ति का पहला हक मुसलमानों को है।
ये डर जायज है वाजिब है। हाँ।
तो यदि एक तरफ डर पैदा किया जा रहा है, दूसरी तरफ लालच भी पैदा की गई, लालच भी दिया गया।
हम्म। वो तो अफर्मेटिव एक्शन की बात थी, वो वो एक पूरा बयान, आप तो खुद पत्रकार हैं, पूरा बयान आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूं।
तो राजनीति में राजनीति करने वाले, मैं वही कह रहा हूं कि छोटी छोटी चीजों को निकाल के ही नैरेटिव तैयार किया जाता है, तो हर जगह छोटे, हाँ वही हम कह रहे हैं।
हाँ, वो तो राजनेता का काम होता है, वो राजनेता राजनीति करेंगे।
तो राजनीति जो होती है,
पत्रकार का तो धर्म यह होता है कि पूरी समग्रता में वो बयान क्या दिया गया था उसकी विवेचना की जाए।
मैं वही कह रहा हूं कि मैं कह रहा हूं कि राजनीति जो आप कह रहे हैं सच्चाई है कि राजनीति करने वाले राजनीति कर रहे हैं, उसमें से हमें कितना स्लोगन लेके राजनीति करना है।
BJP तो करेगी, वो तो कहेगी ये बात। हाँ, नहीं, मैं ये समझना चाह रहा हूं कि हिंदू अल्पसंख्यक नहीं है, अस्सी फीसदी होने के बावजूद तमाम बड़ी जगहों पर हिंदू विराजमान हैं, आसीन हैं, और हिंदू डरा हुआ है।
यदि हम इस विषय पे बात करें तो ये परिप्रेक्ष्य देश के लिए था ही नहीं, ये परिप्रेक्ष्य था बांग्लादेश के लिए।
हाँ।
तो अफगानिस्तान, बांग्लादेश, पाकिस्तान, इन जगहों को लेकर ये बात कही गई।
हम्म।
अब उस बात को भारत के परिप्रेक्ष्य में ही परोसा जा रहा है। तो अप्रत्यक्ष तौर पे जो परोसा जा रहा, सुनिए, जो अप्रत्यक्ष तौर पे परोसा जा रहा है वो कहीं ना कहीं सूट कर रहा है राजनीतिक दलों को, इसलिए उसको विस्तारित करने में कोई हस्तक्षेप नहीं हो रहा।
ये चुनावी रणनीति है ये। हाँ। हम्म।
नहीं तो भारतीय जनता पार्टी हो या विपक्ष हो, उनको कह देना चाहिए कि ये बांग्लादेश के परिप्रेक्ष्य में कहा गया था, इसको भारत के परिप्रेक्ष्य में नहीं देखना चाहिए।
हम्म।
तो ये इसलिए नहीं कहा जा रहा क्योंकि ये सूट कर रहा है दोनों को।
ABP NEWS आपको रखे आगे।